आप दोस्तों नमस्कार मैं सुरेच पाइप अफ़ीकेटर मैं आज आप लोग को दिखाने जा रहा हूं पलंबर का काम देखिए मैं फाइप फब्रिकेटर हूं बट क्या है घर पे आप लोग अपने से भी फिटप कर सकते हैं तो मैं अभी फिटप कर दिया हूं तो यहां प घर पर जिसर की यहाँ पर हो गया कि लगते हैं वहांपर यहां सबसे में तो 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 आप लोक दिस्टेंस रखिए गा यहां से यहां तक 20 Pure भी में तक 204 पी और बैठे गा हमारा गीजर गीजर मना जिसमोग गया हुगा निकलता है ठीच्ए। एक हो गया इनलेट एक हो गया आयट ठीच्ए आपकर यहां से देखिए यह जो वाल मिक्क्सर में से एक और यह देखिए वी मिस्तिरी सबसे हें क्रीष्णा करिष्णा बेदर्दी ठीकैं और यह देखिए नास्ता अस्ता भी चल रहा है तो मैं आप लोगों को किचेन में भी दिखा देता हूं ठीकैं यह देखिए एक यहां पर कीचन के अंदर एक गीजर लगेगा ठीक है और एक यहां पर आरो लगेगा ठीक है और यहां पर क्या है कि दो पॉइंट दिया हुआ है एक गरम पानी के लिए एक ठंडा पानी के लिए ठीक है अब यहां पर कीचन देखिए अभी सही से बना नहीं है पॉइंट ओनली दे दिया गया है मोटर यहां पर लएगा और देखिए फिट अपके इतना चाहिए यहां पर एक मोटर का टूकु दिया हुए टेंक में स्यारा है पाइप और यह अंदर का पानी यह बाहर जाएगा यहां पर चौतरा बनेगा कॉल हलेगा ठीक है और यह द प्राइण नहीं है ठीक है उपर जा रहा उपर भी शीट बैठेगा तो आप लोग देखिए ठीक है आप लोग मानली यह पाइप फीटर है आपका ब्रिकेटर है तो अपने घर पे अपने से भी खुद आप लोग कर सकते हैं तो और को लोग क्या ले यह देखिए यह तो आप लोग डालिएगा इसे ही ठीक है देखिए इधर टी लगा हुआ है एक चला गया टंकी में गोलू पाइप नाचाओ देखिए आप लोग अच्छा से डालिए गए से पाइप नाचाओ नाचाओ कर अच्रश को दो दो आगे एक उपर से पाइप आ रहा है एक टंकी में चला गया एक इधर से आएगा यहां पर सीट बैठे गया गुच्या परिज्य है नाचाओ घ्या इंध आगे लोग से आढाऊ कम्प्लीट हो गया देखिए ठीक है अपने भर में लगाए हैं आप लोग भी अपने से लगाईएगा ठीक है आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अपने दोस्तों लोग को पैर कीजिए